Hello friends, English with S R SIMAR YouTube channel में आपका स्वागत है। आज अपन बात करेंगे रीट भर्ती परीक्षा में सफल होने वाले अभ्यर्थी जो भविष्य में थर्ड ग्रेड यानी कि तृतीय श्रेणी अध्यापक बनने वाले हैं, उनका वेतन क्या रहने वाला है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि तृतीय श्रेणी अध्यापक सेवन्थ पे कमीशन की जो टेबल है उसमें एल टेन के अंदर उनको रखा गया है। एल टेन के अंदर अब चाहे आप लेवल वन से चयनित होते हैं या लेवल टू से चयनित होते हैं, आपको समान वेतन वेतन मिलेगा, आपके वेतन में कोई फ़र्क नहीं आएगा। बात करते हैं चाहे जो है प्रोबेशन पीरियड में लगते ही आपको कितने रुपए मिलने वाले हैं। आप जिस दिन ज्वाइन करोगे उससे लेकर के दो साल तक आप प्रोबेशन पीरियड में यानी कि परिवीक्षा काल में रहोगे। परिवीक्षा काल में आपको किसी भी तरह तरह के भत्ते जो है आपको अलाउंसेज नहीं मिलते हैं, ना ही कोई महंगाई भत्ता मिलता है, ना ही मकान किराया मिलता है। अब क्या वहाँ पर आपको फिक्स किया जाएगा एक वेतन पर, कितना वेतन पे फिक्स किया जाएगा? तेईस हज़ार सात सौ रुपये, यानी कि लगते ही आपको तेईस हज़ार सात सौ रुपये जो मिलने चालू हो जाएंगे, जो दो साल तक यही रहेगा, सेम ही रहेगा। तो तेईस हज़ार सात सौ रुपये पे आपको फिक्स करके लगा देंगे। उसके बाद आपके लिए यह अनिवार्य कर दिया गया है, आपके दस परसेंट जो है आप नई पेंशन स्कीम के तहत है, नई न्यू पेंशन स्कीम के तहत आपको दस परसेंट वेतन कटवाना पड़ेगा। अब तेईस हज़ार सात सौ रुपये आपको मिलने वाले हैं, लेकिन दस परसेंट आपने एन पी एस कटवा दिया। कितने रुपये कटाए? तेईस सौ सत्तर रुपये कटाए। तो यहाँ ये ध्यान देना कि तेईस सौ सत्तर रुपये आपके कटेंगे, तेईस सौ सत्तर रुपये गवर्नमेंट आपके जो है एन पी एस में अकाउंट में जमा करेगी। देखो ये एन पी एस अकाउंट में जमा करेगी और ना कि आपके खुद के बैंक खाते में। आपके नाम का एन पी एस अकाउंट कटेगा ना, बनेगा ना एन पी एस अकाउंट, उसमें आप तेईस सौ सत्तर रुपये जुड़वाओगे हर हर महीने, तो हर महीने गवर्नमेंट भी आपके तेईस सौ सत्तर रुपये जोड़ेगी। चलो एन पी एस अकाउंट की बात नहीं छोड़ो, आपके बैंक बैलेंस की बात करते हैं। तो आपके बैंक खाते में कितने जुड़ने वाले हैं? इक्कीस हज़ार तीन सौ तीस रुपये, क्योंकि तेईस हज़ार सात सौ में से तेईस सौ सत्तर रुपये कट जाएंगे। तो आपके बैंक में कितने जुड़ेंगे? इक्कीस हज़ार तीन सौ तीस रुपये। ये कब तक जुड़ेंगे? ज्वाइनिंग डेट से लेकर के दो साल तक, जब आप परिवीक्षा काल यानी कि प्रोबेशन पीरियड में रहोगे। अब बात करते हैं दो साल बाद आपका क्या क्या पेमेंट रहने वाला है। तो फ्रेंड्स दो साल बाद जो है आपको तैंतीस हज़ार आठ सौ पे फिक्स किया जाएगा, यानी कि आपका बेसिक रहने वाला है तैंतीस हज़ार आठ सौ। तो तैंतीस हज़ार आठ सौ पे आपको मिलेगा सत्रह परसेंट डी ए, है महंगाई भत्ता जो होता है, सत्रह परसेंट महंगाई भत्ता मिलेगा। तो तैंतीस हज़ार आठ सौ को सत्रह परसेंट कितना हो गया? पाँच हज़ार सात सौ छियालीस रुपये। तो ये पाँच हज़ार सात सौ छियालीस को तैंतीस हज़ार आठ सौ में जोड़ो तो कितना बनता है? उनचालीस हज़ार पाँच सौ छियालीस रुपये। उनचालीस उनतालीस हज़ार पाँच सौ छियालीस रुपये बन जाता है आपका। अब आपके लिए एन पी एस आपको कटाना ही है। जब तेईस हज़ार सात सौ में से जब तेईस सौ सत्तर कटा रहे थे, तब उनतालीस पाँच सौ छियालीस में से आपको टेन परसेंट कटाओगे तो कितना कटेगा? उनतालीस सौ चौवन रुपये, यानी कि ये साठ पैसे एक्स्ट्रा है तो एक रुपये एक्स्ट्रा ये जो है निकटतम मान में चला जाएगा, तो उनतालीस सौ पचपन रुपये कट जाएंगे।
तो उनतालीस सौ, उनतालीस हज़ार पाँच सौ छियालीस में से जब उनतालीस सौ पचपन रुपये जब कटेंगे तो पीछे आपका पेमेंट बनेगा कितना? पैंतीस हज़ार पाँच सौ इक्यानवे रुपये। तो पैंतीस हज़ार पाँच सौ इक्यानवे रुपये ये बन जाएगा आपके बेसिक और डीए मिला करके, यानी कि एनपीएस की कटौती होने के बाद। तो एनपीएस की कटौती के बाद, एनपीएस की कटौती के बाद करते हैं एचआरए की, यानी कि महंगाई भत्ता की। तो महंगाई भत्ता दो तरह से मिलता है शहरों के लिए, जो कुछ सिटी है जयपुर, जोधपुर, कोटा, अजमेर, बीकानेर, उनमें वहाँ पर सोलह परसेंट, शहरों में सोलह परसेंट एच मिलता है और जो है गाँव में आठ परसेंट एच मिलता है। तो मान लीजिए आपकी नौकरी लगती है किसी गाँव में, तो आपको कितना एच आर मिलने वाला है? आठ परसेंट मकान किराया मिलने वाला है। तो आठ परसेंट मकान किराया कितना हुआ? आठ परसेंट मकान किराया, तो आठ परसेंट एच आर मिल जाएगा आपको। गाँव में मान लो नियुक्ति हुई है तो आठ परसेंट एच आर किस पे मिलेगा? बेसिक पे। बेसिक कितना आपका? तैंतीस हज़ार आठ सौ रुपये। तो बेसिक हो गया तो सत्ताईस सौ चार रुपये आपका जो है ये एच आर मिल गया, तो सत्ताईस सौ चार रुपये एच आर मिल गया। तो आपका पहले पे, पेमेंट कितना था डी ए मिला करके, बेसिक और डी ए मिला करके पैंतीस हज़ार पाँच सौ इक्यानवे रुपये थे और उसमें सत्ताईस सौ चार और जुड़ गए तो कितना बन गया? अड़तीस हज़ार दो सौ पंचानवे रुपये बन गए टोटल। अब अड़तीस हज़ार दो सौ पंचानवे रुपये में से आपको ऐसा ही कटौती करवानी पड़ेगी, यानी कि राज्य बीमा कटौती करवानी पड़ेगी, बाईस सौ रुपये न्यूनतम है ये, कम से कम ज़्यादा करवा सकते हो आप। तो अड़तीस हज़ार दो सौ पंचानवे में से बाईस सौ रुपये कटवाओगे तो फिर पीछे कितना बचेगा? छत्तीस हज़ार पंचानवे रुपये, यानी कि छत्तीस हज़ार पंचानवे रुपये सीधे आपके बैंक खाते में जो है जुड़ जाएंगे। ये रहेगा आपका आठ परसेंट एच आर के हिसाब से। मान लीजिए आपको जयपुर, जोधपुर, कोटा, अजमेर, बीकानेर ये शहरों में, यानी कि शहरी क्षेत्र में, गाँव में नहीं हो, सिटी के अंदर ओनली, वहाँ अगर आपको ज्वाइनिंग मिल जाती है तो आपको एच आर कितना मिलेगा? मकान किराया फिर सोलह परसेंट मकान किराया मिलेगा। तो सोलह परसेंट मकान किराया मिलेगा बेसिक पे, तो आपका कितना बन जाता है? तैंतीस आठ सौ का सोलह परसेंट, चौवन सौ आठ रुपये बन जाते हैं टोटल। चौवन सौ आठ रुपये नहीं, यहाँ आपको शहर में रहने से छः सौ बीस रुपये का जो है शहरी भत्ता भी मिलेगा, सी सी ए जो होता है शहरी भत्ता भी मिलेगा। तो यहाँ आपको टोटल आपका पेमेंट बन जाता है इकतालीस हज़ार छः सौ उन्नीस रुपये। इकतालीस हज़ार छः सौ उन्नीस रुपये बन जाते हैं। उसमें से आपको बाईस सौ रुपये की ऐसा ही कटौती करवानी पड़ेगी जो राज्य बीमा की है। तो बाईस सौ रुपये ऐसा ही कटौती कराओगे तो फिर आपके अकाउंट में जो है जोड़ दिए जाएंगे उनचालीस हज़ार चार सौ उन्नीस रुपये, यानी कि उनतालीस हज़ार चार सौ उन्नीस रुपये सीधे आपके बैंक अकाउंट में जोड़ दिए जाएंगे। का कब? जब आप शहर में नौकरी करते हो। यहाँ मैं आपको ये बताता चलूँ कि इंक्रीमेंट जो है हर साल तीन परसेंट आपके वेतन के ऊपर जो है वृद्धि होती है। तो फ्रेंड्स हर साल जो है तीन परसेंट इंक्रीमेंट होता है, यानी कि वेतन वृद्धि होती है हर साल तीन परसेंट। तो आप पहले साल में तैंतीस आठ सौ पे फिक्स रहोगे, दूसरे साल फिर आप चौंतीस आठ सौ पे फिक्स हो जाओगे, उसके अगले साल फिर जुलाई में आप एक जुलाई को पैंतीस आठ सौ पे हो जाओगे, उसके बाद छत्तीस नौ सौ, उसके बाद अड़तीस हज़ार, उसके बाद उनतालीस हज़ार सौ, फिर चालीस हज़ार तीस तीन सौ। इस तरह से हर साल आपका जो है इंक्रीमेंट जुलाई में तीन परसेंट बढ़ेगा। और और बढ़ने वाला है वो बढ़ेगा जो है डियरेंस अलाउंस जो होता है, महंगाई भत्ता।
ज्यों ज्यों केंद्र सरकार बढ़ाती है, जैसे अभी सत्रह परसेंट चल रहा है, केंद्र सरकार इक्कीस परसेंट करेगी तो स्टेट गवर्नमेंट भी इक्कीस परसेंट कर देगी। इस तरह से ये हर साल जो है महंगाई भत्ता बढ़ता है, जैसे जैसे महंगाई बढ़ती है वैसे वैसे महंगाई भत्ता बढ़ता रहता है। तो वेतन जो है निरंतर आपके लिए हर साल जो है वो बढ़ता रहेगा। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया है। पुनः बता दूँ, बेसिक और एचआरए और जो है डीए, इन तीनों को मिलाकर वेतन बनता है। कटौती आपके दो तरह की होती है, एनपीएस कटौती होती है और एसआई कटौती होती है। फिर आपने एलआईसी वगैरह व्यक्तिगत अगर करवा रखी है तो उसकी भी कटौती आपके वेतन से हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया। Thank you for watching this video.